बारिश के मौसम में गर्मा गर्म पकौड़े खाना किसे पसंद नहीं होता, बट क्या आपको पता है ये डिलीशियस और चटपटे पकौड़े टेस्टी होने के साथ साथ हेल्दी भी हैं, क्योंकि मैंने इन्हें सोया चंक्स से बनाया है। अगर आप अपनी वेट लॉस जर्नी पे हैं या हेल्दी खाना चाहते हैं तो आप इन्हें ज़रूर बनाकर गिल्ट फ्री इंजॉय कर सकते हैं। टेस्ट तो इतना बढ़िया है कि किसी को पता भी नहीं चलेगा कि ये सोया बड़ी से बने हैं। तो मैंने यहाँ पे लिया है आधा कप सोया ग्रैनुल्स यानी कि सोया का चूरा। इसमें एक कप गर्म पानी डालकर सोक करना है और 10 मिनट के लिए साइड में रख देंगे। अगर आपके पास सोया चूरा नहीं है तो आप सोया चंक से भी इन्हें बना सकते हैं। अभी एक ब्लेंडर जार लेना है, इसमें डालेंगे एक छोटा टुकड़ा अदरक, चार से पाँच लहसुन की कलियाँ, एक हरी मिर्च, आप जितना तीखा खाते हैं उतनी हरी मिर्च ऐड करें। साथ में डालेंगे एक सूखी लाल मिर्च, आधा कप भुने हुए चने या फिर भुना हुआ बेसन, एक टेबलस्पून फेनल सीड्स यानी कि सौंफ। इसे ब्लेंड करके फाइन पाउडर बना लेंगे और ये हमारा पकौड़े बनाने का मसाला रेडी हो गया है। अगर आप इसमें थोड़ा सा हरा धनिया और पानी डालकर पीसेंगे तो आप इसे चटनी की तरह भी खा सकते हैं। अभी हम लेंगे एक प्याज, इसे फाइनली चॉप करना है। लगभग 10 मिनट हो गए हैं, सोया ग्रैनुअल सोक हो गए हैं। इन्हें अच्छे से निचोड़ कर सारा पानी निकालना है। और अगर आप यहाँ पे सोया चंक्स यूज़ कर रहे हैं तो इन्हें निचोड़ने के बाद ब्लेंडर जार में डालकर इसका पीस कर चूरा बना लेंगे। सारी तैयारी हो गई है। अभी पकौड़े बनाने के लिए एक बोल में लेंगे प्याज, हरा धनिया, करी पत्ता, आधा कप तैयार किया हुआ मसाला जो हमने सोया ग्रैनुअल सोक करके रखे थे उन्हें इसमें डाल देंगे। बस ध्यान ये रखना है कि इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। साथ में इसमें ऐड करेंगे ग्रेट किया हुआ ताज़ा नारियल, स्वाद अनुसार नमक, आधा चम्मच गरम मसाला, आधा चम्मच आमचूर पाउडर। सारे इंग्रेडिएंट्स की लिस्ट मेजरमेंट्स के साथ आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। अब इसे अच्छे से मिक्स करना है ताकि सोया चूरा सारे मसालों को सोक कर ले और जब आप इसे हाथ में लेकर मुट्ठी से प्रेस करेंगे तो ये अच्छे से बाइंड हो जाना चाहिए। अगर बाइंड नहीं हो रहा है तो इसमें थोड़ा सा तैयार किया हुआ मसाला ऐड कर लें। अगर मसाला नहीं है तो आप इसमें भुना हुआ बेसन भी ऐड कर कर चेक कर सकते हैं कि बाइंड हो रहा है या नहीं। साथ में इसमें टेस्ट करके सीजनिंग्स भी एडजस्ट कर लेंगे। तो मैं यहाँ पे थोड़ा सा नमक और चिली फ्लेक्स ऐड कर रही हूँ। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग सीजनिंग्स एडजस्ट कर लें। अब हमें इस मिक्सचर की बॉल्स बनानी है, मतलब पकौड़े बनाने हैं। ये सोया के पकौड़े साउथ कुजीन से इंस्पायर्ड है, जिन्हें कहा जाता है soya kola urundai. तो मैंने यहाँ पे सारी बॉल्स बना ली हैं, कुछ छोटी हैं कुछ बड़ी हैं, क्या फ़र्क पड़ता है, तोड़कर ही तो खानी है। अभी मैं इन्हें एयर फ्राई कर रही हूँ, आप चाहें तो अवन में बेक कर सकते हैं या फिर डीप फ्राई भी कर सकते हैं। थोड़ा सा ऑयल या घी स्प्रिंकल करके इन्हें 170 डिग्रीज पर 12 से 15 मिनट के लिए एयर फ्राई करना है, जब तक ये क्रिस्पी नहीं हो जाते हैं। और अगर आप इन्हें डीप फ्राई कर रहे हैं तो इन्हें गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करें। ये हमारे सोया के पकौड़े यानी कि soya kola urundai बनकर तैयार हैं। ऊपर से क्रिस्पी, अंदर से सुपर सॉफ्ट, टेस्ट में एकदम बढ़िया। इन्हें गर्मा गर्म सर्व करें। आप चाहें तो इन्हें किसी ग्रेवी में डालकर सब्जी की तरह भी खा सकते हैं। सब्जी बहुत ही बढ़िया बनती है। आज की ये रेसिपी पसंद आई हो तो इसे ज़रूर ट्राई करें और मुझे कमेंट करके बताएं। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।